हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। ये आज हमारा Sunday QnA, जिसमें आपके पूछे हुए क्वेश्चंस के आंसर मैं देने की कोशिश करूंगा। काफ़ी इंटरेस्टिंग अच्छे क्वेश्चंस आए हैं, लेकिन सबके क्वेश्चंस नहीं ले पाते हैं, लिमिटेड टाइम होता है, तो उसके लिए रियली रियली सॉरी। लेकिन फिर भी जितना हो सके मैं कमेंट सेक्शन में जवाब देने की कोशिश करता हूँ। और आप लोग हैशटैग का इस्तेमाल मत करो। अब यूट्यूब जो है बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट हो गया, हैशटैग और लिंक्स वगैरह को जो है वो सीधा स्पैम में डाल देता है। बहुत मुश्किल होती है वहाँ से कॉमेंट्स फिर लेके आना रिटर्न, तो वो चीज़ का आप इस्तेमाल मत करो। आप जो है आपका सिर्फ कमेंट कीजिए, जो क्वेश्चन पूछना है पूछिए, मैं वहाँ से जो है चूज़ करूँगा। कोई भी हैशटैग वगैरह आस्क नबील वगैरह कोई भी इस्तेमाल करने की जरूरत नहीं, जो हम लोग पहले यूज़ करते थे। इसी के साथ हमारा QnA शुरू करते हैं दोस्तों, फटाफट से क्वेश्चन लेते हैं ताकि ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो। पहला क्वेश्चन पूछा है मोहम्मद इमरान ने, और ये क्वेश्चन जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे लोग जो है अभी क्योंकि ये कोरोना वायरस की वजह से लॉकडाउन हो गया, लोग घर से काम करने लगे, तो एक नए नए अपॉर्चुनिटीज़ ढूंढते हैं लोग कि यूट्यूबर बनना है या फिर टिकटॉकर बनना है। टिकटॉक तो भी बंद हो गया, तो यूट्यूब एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे लोग आना चाहते हैं। तो उससे रिलेटेड इनका क्वेश्चन है, और ये क्वेश्चन का आंसर जो है आप में से बहुत लोग के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है, तो गौर से सुनिए। ये पूछते हैं कि इनके पास 1 लाख रुपए का बजट है, एक यूट्यूब चैनल स्टार्ट करना चाहते हैं टेक से रिलेटेड, तो कौन सा आईफोन लेना चाहिए, फिर आईपैड आईफोन दोनों लूँ, mic कौन सा लूँ, क्या करूँ, मुझे इसके बारे में आप बताइए। देखिए मैं आपको बताता हूँ, पहली बात तो कॉन्ग्रेचुलेशंस, आपने ये डिसीजन लिया यूट्यूब पे आने का, बहुत ज़्यादा आपका welcome है। और दूसरी बात, आपके पास 1 लाख का बजट है यूट्यूब स्टार्ट करने के लिए, ये जो है बहुत बड़ी बात है। लोग आपको जनरली सजेशन ये देंगे कि आप एक D S L R लो यूट्यूब स्टार्ट करने के लिए अगर आपके पास 1 लाख का बजट है, लेकिन ये जो सजेशन है दैट इज़ कम्प्लीटली रॉन्ग. मेरा जो खुद का डी एस एल आर है उसका सबका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, जो mic में यूज़ करता हूँ, हर चीज़ का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मैं दे के रखता हूँ। वो डी एस एल आर और उसका जो लेंस है, उसका जो कॉम्बिनेशन है वही 1 लाख का है, और उसके जो पुराने लेंसेज मेरे पास पड़े वहाँ पे, उसको अगर गिनो तो और ज़्यादा कॉस्टली हो जाता है। तो एकदम बेसिक सा डी एस एल आर है मेरा, जिससे मैं इतना भी ज़्यादा खुश नहीं हूँ उसकी क्वालिटी से, उसको भी अपग्रेड करना चाहता हूँ। तो आप अगर 1 लाख रुपए डी एस एल आर पे डालेंगे तो कोई वर्थ नहीं है, इसलिए आप आईफोन ही लेना, लोगों की बातों में मत आना। आईफोन ले लीजिए, iPhone 11 अगर आप लेंगे तो भी अच्छा है, आईफोन टेन आर लेंगे तो भी अच्छा है, iPhone SE लेंगे तो भी अच्छा है। तीनों की जो वीडियो क्वालिटी है वो आपको यूट्यूब के लिए काम आ जाएगी। और आईपैड के अंदर अगर आप आईपैड एयर लेंगे तो वो भी जो है आपके बहुत काम आएगा। और mic अभी स्टार्ट आप कर रहे हो तो एक लेवलियर mic जो यहाँ पे कॉलर वाला होता है, बोया बी वाई एम वन, हज़ार रुपये के अंदर का ही mic होता है, वो ले लीजिए और अपना यूट्यूब का करियर स्टार्ट कीजिए। अगला क्वेश्चन है दोस्तों शुभम गेमर का, ये बोलते हैं iPhone SE 2 Plus कब आएगा और क्या प्राइस होगी उसकी। देखिए अभी जो है फिलहाल iPhone SE 2 Plus जो है इस साल के अंदर 2020 के अंदर नहीं आने वाला। इस साल में सिर्फ एप्पल के जो नए फ़ोन्स है, iPhone 12 का लाइनअप वो आने वाला है। अभी iPhone SE आया है और iPhone 12 का लाइनअप आने वाला है। iPhone SE 2 Plus इस साल नहीं आएगा। जो रूमर्स पहले भी आए थे, जो लीक्स आए थे, वो ये थे कि अगले साल आएगा 2021 में। तो 2021 में आता है या नहीं आता है वो उस टाइम पे ही पता चलेगा। कभी-कभी जो है इस टाइप के जो लीक्स और रूमर्स होते हैं गलत भी साबित हो सकते हैं। तो देखिए रुक के, अगर आता है तो आप फिर ले सकते हैं उसको। अगला क्वेश्चन काफ़ी अच्छा है दोस्तों, सुमित पांडे इनका नाम है, बोलते हैं iOS 14 में जब कभी कोई एप्लीकेशन माइक्रोफोन या कैमरा को यूज़ करता है तो ऊपर ग्रीन या ऑरेंज डॉट आता है, लेकिन जब हम लोग साउंड रिकग्निशन का इस्तेमाल करते हैं, आप लोग जानते हैं iOS 14 के अंदर साउंड रिकग्निशन आया, अगर जोर की पानी की आवाज़ आ रही है, बच्चे के रोने की आवाज़ आ रही है, कुत्ते के भौंकने की आवाज़ आ रही है, अलग अलग उसमें कैटेगरी है जो आपको चूज़ करना कर सकते हैं। कभी कभी क्या होता है डोर बेल हमसे मिस हो जाती है तो वहाँ से हम लोग उसको ऑन करके रख सकते हैं, तो हमारे फ़ोन पर हमको नोटिफिकेशन आ जाएगा कि डोर बेल हमने नहीं सुनी लेकिन डोर बेल बजी है। तो इनका सवाल ये है कि जब ये साउंड रिकग्निशन का इस्तेमाल होता है तो उस टाइम पे क्यों माइक्रोफोन का सिंबल नहीं आता है, वहाँ पे भी आना चाहिए, क्योंकि जो माइक्रोफोन और कैमरा का सिंबल आता है ये एप्लीकेशंस के लिए एप्पल ने रखा है कि कोई भी एप्लीकेशन अगर आपका माइक्रोफोन या आपका कैमरा का इस्तेमाल करता है तो वहाँ पे ग्रीन या ऑरेंज डॉट ऊपर आ जाएगा। ये सिस्टम के लिए नहीं है, सिस्टम में आ गया जैसे आपका सीरी है जो कि एक बिल्ट इन चीज़ है, सीरी कोई अलग से थर्ड पार्टी एप्लीकेशन नहीं है। तो यहाँ पे सीरी हो या फिर ये साउंड रिकग्निशन है उसको बताने के लिए नहीं है, ये बहुत ही ऑब्वियस सी बात है कि वहाँ पे आपका माइक्रोफोन इस्तेमाल हो रहा है। लेकिन अगर कोई भी एप्लीकेशन माइक या कैमरा इस्तेमाल करता है तो वहाँ पे आपको बताने के लिए वो नया फीचर जो है ऐड किया गया है। अगला क्वेश्चन है डिवाइन का, ये बोलते हैं हम लोग सिर्फ चाइनीज़ के ऊपर ही जो है वोकल होते हैं, बात करते हैं कि चाइनीज़ लोग हमारी प्राइवेसी चुरा रहे हैं, डेटा लीक कर रहे हैं, और अमेरिकन्स के ऊपर नहीं बोलते। अमेरिकन्स भी तो ये चीज़ करते हैं, जैसे फेसबुक है, गूगल वगैरह है, तो बिल्कुल अमेरिकन्स के ऊपर भी बोलते हैं, फेसबुक और गूगल के ऊपर तो हमेशा बोलते रहते हैं। अगर आप मेरा ट्विटर देखेंगे तो वहाँ पे मैं इंडियन कंपनीज़ के ऊपर भी बोलता हूँ जो लोग हमारा डेटा प्राइवेसी लीक करते हैं। मेरे साथ एक बहुत ही गलत इंसिडेंट हो गया जिसके ऊपर मैं मैंने वीडियो बना के आप लोग को नहीं बताया, लेकिन ट्विटर पे जो लोग फॉलो कर रहे हैं, जितने भी लोग हैं, अगर आपको भी करना है तो आप आके ज्वाइन कीजिए वहाँ पे ट्विटर पे, तो एक अच्छा जो है हम लोग वहाँ पे भी इंपैक्ट क्रिएट कर पाएंगे। यहाँ पे मैं जो है अपना ट्विटर आईडी दे दूंगा, वो सर्च करके आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो वहाँ पे मेरे साथ हुआ क्या, ट्विटर पे नहीं, मेरे फ़ोन का जो I M E I number है वो लेके हमारे एक सब्सक्राइबर ने उसको अपने जियो में काम करने वाले फ्रेंड को देकर मेरा मोबाइल नंबर वहाँ से निकलवाया। सोचिए, मेरे फ़ोन के I M E I को लेकर जो मेरा मोबाइल नंबर लिंक्ड है, जो किसी को जनरली मिल नहीं सकता, वो जियो से उसने निकलवाया क्योंकि मेरा प्राइमरी सिम कार्ड जियो का है। और मुझे कांटेक्ट करने की उसने कोशिश की, मैंने उससे जो है निकलवाया कि क्या बात है, बताओ कैसा है क्या है। और वहाँ पे मैंने जो है ट्विटर पे थोड़ा हंगामा भी क्रिएट किया, जियो में कंप्लेंट भी की, लेकिन जियो वालों ने उसके ऊपर कुछ नहीं किया। तो सोचिए, जो आपका मोबाइल नंबर आपके सारे बैंक अकाउंट से लिंक्ड है, आपके आधार कार्ड से लिंक्ड है, जिसमें आपके घर का पता है, जिसमें आपके माँ बाप, बीवी बच्चे सबके कॉन्टैक्ट जो है एक दूसरे के साथ लिंक्ड है, वो इतनी आसानी से जियो जैसी बड़ी मोबाइल फ़ोन कंपनी उसके एम्प्लॉय जो है किसी भी अपने दोस्त को बांट रहे हैं। तो ना सिर्फ अमेरिकन, इंडियन, चाइनीज़ कोई भी हो, अगर कोई प्राइवेसी इस टाइप की लीक करता है तो उसके खिलाफ हमको आवाज़ उठानी ही चाहिए। अगला क्वेश्चन है दोस्तों एयरपॉड से रिलेटेड, airpods pro या एयरपॉड्स 2 दोनों में से कौन सा लेना चाहिए, ये सवाल पूछा है जकवान खान ने। देखिए एयरपॉड्स 2 जो है मैं काफ़ी टाइम से यूज़ कर रहा हूँ एज माई प्राइमरी एयरपॉड्स, और airpods pro भी जो है मैंने अभी आपने देखा होगा दो तीन दिन पहले ही लिया है। हालांकि मैंने पहले ही 2019 में इन दोनों का एक कंपैरिजन बनाया था और उस पर ऑलमोस्ट 3 लाख व्यूज़ है, तो 3 लाख लोग देख चुके हैं उसको।
ये मैंने अभी जो लिया वो इसलिए लिया, इसलिए नहीं लिया कि airpods 2 मुझे पसंद नहीं है। इनफैक्ट मैंने अभी तक इसको यूज़ भी नहीं किया प्रॉपरली। airpods 2 ही मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ क्योंकि मुझे जो है airpods 2 बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल लगते हैं। और airpods pro जिन लोगों के एक्चुअल काम की चीज़ है वो है म्यूज़िक लवर्स और ज़्यादा मूवी देखने वाले लोग। तो उसका जो नॉइज़ कैंसलेशन वाला फीचर है और अभी जो नया फीचर आया है स्पेशल ऑडियो वाला, जिसके लिए एक्चुअली मैंने ये airpods लिया कि उसको टेस्ट करूँ कि किस तरीके से काम करता है, तो उन लोगों के लिए जो है airpods pro ज़्यादा बेहतर रहेगा। या फिर जो लोग थोड़ी स्पोर्ट्स वाली एक्टिविटी में इन्वॉल्व है, क्योंकि इन ईयर टाइप के ईयरफोन से कान के अंदर जाके बैठते हैं रबर बड्स वाले, तो वो लोग के लिए थोड़ा बेनिफिशियल हो सकता है। अदरवाइज़ अगर आप airpods 2 लेंगे तो आपको उतना ही इक्वली गुड एक्सपीरियंस देखने मिलेगा। अगर आप जनरली कॉल्स के लिए या फिर पबजी खेलने के लिए भी यूज़ करते हो, normal day to day life में यूज़ करते हो, तो आपको दोनों में कोई फ़र्क महसूस नहीं होगा, क्योंकि दोनों के अंदर जो चिपसेट भी दिया एप्पल ने वो सेम चिपसेट दिया हुआ है। अगला क्वेश्चन है मोटिवेशन विद Kaish का। ये बोलते हैं मैंने आपकी youtube journey के ऊपर एक वीडियो बनाई है और लिंक दिया हुआ है, तो मैंने वीडियो देखी और जो है मुझे काफ़ी अच्छी लगी कि आपने बनाया। I feel honoured कि आपने जो है मेरे से रिलेटेड कुछ वीडियो बनाया है, तो मुझे अच्छा लगा काफ़ी। थोड़ी हंसी भी आई कि पहले मैं किस तरीके से जो है बेतुके वीडियो बनाता था और अभी जो है ठीक ठाक भी लग रही है थोड़ी क्वालिटी। हो सकता है कुछ सालों के बाद ये भी देखूँ तो ये भी क्वालिटी मुझे जो है बेकार ही लगे। तो thank you so much आपने वीडियो बनाया, और आप में से किसी को देखना है तो इनका चैनल आप सर्च करके देख सकते हैं मोटिवेशन विद Kaish, या फिर इसका जो लिंक है मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा आप लोग के लिए। अगला क्वेश्चन आया हर्ष सिंह की तरफ से, बोलते हैं एप्पल जो है iPhone 12 लॉन्च करने वाला है नवंबर में, तो क्या लगता है आपको iPhone 11 लेना चाहिए, 12 लेना चाहिए, या फिर जैसे 11 के टाइम पे लोगों का सवाल था कि टेन आर लेना चाहिए, तो कौन सा लेना चाहिए, क्या एक्स्ट्रा स्पेंड करना iPhone 12 के लिए वर्थ है या नहीं। देखिए आपके पास पैसे कितने हैं, आपका फ़ोन के लिए बजट कितना है, आप कितना दिल बड़ा कर सकते हो एक फ़ोन के ऊपर स्पेंड करने के लिए, और उस फ़ोन से आप आउटपुट क्या निकालने वाले हो, ये सारे फैक्टर्स आपको कंसिडर करना पड़ेगा। इसका जवाब मैं आपको कभी भी नहीं दे सकता। मैं कंपैरिजन्स कर सकता हूँ, मैं दोनों फ़ोन को कंपेयर करके आपको बता सकता हूँ, लेकिन जो फाइनल डिसीजन है वो हमेशा आपका ही होना चाहिए। अगर airpods pro और airpods 2 में भी डिसीजन आपको लेना है, the decision should be yours. मैं उसके दोनों के प्रोज एंड कॉन्स बता सकता हूँ, उससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं कर सकता। तो यहाँ पे आपको सोचना है, ऑब्वियस सी बात है वर्थ तो होगा ही, क्योंकि उसमें डेफिनेटली iPhone 11 से बेटर कैमराज होंगे, बेटर स्पेसिफिकेशन होंगे, सारी चीज़ें iPhone 11 से आपको बेटर होगी। लेकिन जो प्राइस डिफरेंस होगा वो जितना भी होगा वो आपको डिसाइड करना है कि क्या वो चीज़ आपके लिए वैल्यू फॉर मनी है कि नहीं, क्या आप वो स्पेंड करना चाहते कि नहीं, ये डिसीजन कंप्लीटली आपका होना चाहिए। अगला क्वेश्चन दोस्तों जिगर शाह का। इन्होंने एयरपॉड सेकंड जनरेशन फ्लिपकार्ट से लिया जून के महीने के अंदर, और उसकी जब वारंटी चेक की एप्पल के वेबसाइट पे check coverage dot Apple dot com पे, तो वहाँ पे उनको जो वारंटी का एंड डेट था वो सितंबर का ही नज़र आ रहा है, यानी कि 3 महीने की वारंटी उनको मिल रही है, जबकि 1 साल की वारंटी उनको मिलना चाहिए। तो बहुत ही ज़्यादा परेशान है, फ्लिपकार्ट वगैरह से भी उन्होंने कॉन्टैक्ट किया, अब उनको समझ में नहीं आ रहा है कि ये चीज़ जो है पुरानी है कि नहीं। देखिए आपकी जो प्रोडक्ट होते हैं, खास करके airpods, मैंने वीडियो बना के भी बताया, airpods हो गया, एप्पल पेंसिल हो गई, इसकी वारंटी ऑटोमेटिक चालू नहीं होती। जो iPhone हम लोग एक्टिवेट करते हैं उस तरीके से airpods और एप्पल पेंसिल वगैरह की वारंटी ऑटोमेटिकली स्टार्ट नहीं होती। तो इस केस में आपको क्या करना है, आपको एप्पल केयर को कॉन्टैक्ट करना है। अगर वहाँ से आप अपना डेट ऑफ परचेज अपडेट नहीं कर पा रहे एप्पल की वेबसाइट से, तो एप्पल केयर को कांटेक्ट कीजिए। वो लोग आपको एक ईमेल एड्रेस देंगे, उस पर आपको आपका फ्लिपकार्ट का जो इनवॉइस है, जो ख़रीदा है आपने, वो बिल है, वो ईमेल करना है और आपकी वारंटी वहाँ पे अपडेट हो जाएगी। इनफैक्ट मैं आपको बताना भूल गया हूँ कि iPhone SE 2 ये जो मैंने लिया फ्लिपकार्ट से, इस पर भी मुझे जो है वारंटी गलत बता रहा था, इनफैक्ट ज़्यादा वारंटी बता रहा था, लेकिन वहाँ पे जो परचेज डेट है वो वहाँ पे नहीं मौजूद थी। जब मैंने उसको अपडेट करने को गया तो अपडेट नहीं हो रहा था। तो इस तरीके से ही मैंने प्रोसीजर फॉलो किया, एप्पल को कॉन्टैक्ट किया, उन्होंने ईमेल आईडी दिया, उस पर मैंने ईमेल करके अपडेट करवा ली अपनी वारंटी। अगला क्वेश्चन है डॉक्टर एस्थेटिक का, ये बोलते हैं आपके थॉट्स क्या है iOS 14 जो एक्सपोज कर रहा है टिकटॉक, लिंक्डइन, रेडिट वगैरह को, जहाँ पे वो लोग क्लिपबोर्ड को एक्सेस कर रहे हैं, तो इसके बारे में आपके थॉट्स क्या है? बहुत ही ज़बरदस्त काम किया iOS 14 ने और इससे जो है बहुत लोगों की आंखें खुली और पता चला कि किस तरीके से आईफोन जैसे सिक्योर फ़ोन के अंदर भी कुछ एप्लीकेशंस है जो क्लिपबोर्ड को बिना आपके इजाज़त के एक्सेस करते हैं और क्लिपबोर्ड में काफ़ी सेंसिटिव डेटा हो सकता है। तो ये चीज़ बहुत अच्छी हुई और ये चीज़ एंड्रॉइड वालों के लिए भी अच्छी हुई क्योंकि उनको भी जो है पता चला कि कौन से एप्लीकेशन पे नज़र रखनी है। अगली चीज़ ये पूछते हैं कि बहुत सारे जो एडवर्टाइजिंग कंपनीज है वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं एप्पल के ट्रैकिंग नोटिफिकेशन के ऊपर ईयू के अंदर, तो उसके बारे में आपका क्या बोलना है? देखिए, एप्पल ने नए फीचर्स लेके आए iOS 14 के अंदर बहुत ज़बरदस्त प्राइवेसी रिलेटेड, जहां पे अब हर कंपनी को, हर एप्लीकेशन डेवलपर को आपको एक डिस्क्लेमर देना पड़ेगा, वहां पे बताना पड़ेगा कि किस तरीके से उनके एप्लीकेशन जो है आपको ट्रैक करते हैं, आपकी एक्टिविटी ट्रैक करते हैं और वो ट्रैकिंग डेटा को आपको एडवर्टाइजमेंट सर्व करने के लिए जो है वो लोग मदद लेते हैं उससे। तो ये चीज़ जो है ये सब मार्केटिंग वाले जो होते हैं या एडवर्टाइजर्स जो होते हैं इनका पूरा बिजनेस ख़राब करने वाली चीज़ है, लेकिन यूज़र के लिए बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। तो मेरे थॉट्स तो यही है कि यूज़र की जो प्राइवेसी है ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप चाहते हो परमिशन देना then you can give the permission to track you, otherwise आपको जो है पूरा राइट होना चाहिए एज एन इंडिविजुअल कि आप अपनी प्राइवेसी को बचा के रखें। अगला क्वेश्चन है दोस्तों अर्जुन परबत का, ये बोलते हैं वॉच ओएस 6 कैसे इंस्टॉल करें एप्पल वॉच सीरीज 1 के अंदर, इनको समझ में नहीं आ रहा है। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ इसके दो रीजन हो सकते हैं। अगर आपके पास iOS 12 वाला आईफोन है तो आप वॉच ओएस 6 जो है उसके साथ पेड हुई हुई एप्पल वॉच सीरीज 1 के अंदर इंस्टॉल नहीं कर पाएंगे, आपको iOS 13 पे चलने वाला आईफोन लगेगा। और दूसरा रीजन ये है इसके अंदर कि आपकी जो वॉच है वो सीरीज 1 नहीं है, सीरीज 0 है। बहुत लोगों को लगता है कि सीरीज 1 से सीरीज 5 तक ही एप्पल वॉच आती है, लेकिन एक एप्पल वॉच सीरीज भी आती है जो कि सीरीज 0 भी कहलाती है, तो उसके अंदर वॉच ओएस 4 के बाद कोई भी अपडेट आपको देखने नहीं मिलेगा। तो आपकी जो वॉच है उसका जो बैक साइड होता है वहां पे देख लीजिए कि एप्पल वॉच सीरीज 1 लिखा है या सिर्फ सीरीज लिखा हुआ है। अगला क्वेश्चन है टेक मैन का, ये बोलते हैं कि एप्पल अपने प्राइवेसी प्रोटेक्शन के लिए जानी जाती है, तो iOS के अंदर इंटरनल ऑडियो रिकॉर्डिंग क्यों सपोर्ट होता है जो कि एंड्रॉइड में नहीं होता है? देखिए, एप्पल के अंदर जो इंटरनल ऑडियो रिकॉर्डिंग होता है वो कॉल रिकॉर्डिंग के लिए काम नहीं करता है, और इस टाइप की जहां पे भी प्राइवेसी के लिए ज़रूरी है वहाँ पे उसको ब्लॉक कर दिया जाता है। अगर आप कॉल के अंदर लाउड स्पीकर पे डालेंगे और स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन करेंगे या वॉइस मेमोज ऑन करेंगे तो वो वहाँ पे काम नहीं करता है। लेकिन ये इंटरनल ऑडियो रिकॉर्डिंग जो है बहुत ही बेनिफिशियल फीचर है। अगर आपको कोई भी ट्यूटोरियल बनाना है, कोई प्रॉब्लम अपनी शेयर करनी है, तो इस तरीके से या गेम प्ले रिकॉर्ड करना है तो आपके बहुत ज़्यादा काम की चीज़ है। अगर आप ऐसे सोच रहे हो कि youtube videos या कोई भी मूवी जो है हम लोग स्क्रीन रिकॉर्डिंग के ज़रिए से रिकॉर्ड कर पाएंगे, वो तो आप किसी और फ़ोन के ज़रिए से भी रिकॉर्ड कर पाएंगे। इसीलिए तो एप्पल जो है ये सारे जो कॉपीराइटेड कंटेंट है उसको डाउनलोड करने की परमिशन भी नहीं देता है। अगला क्वेश्चन है ओमकार चौहान का, बोलते हैं जैसे एंड्रॉइड वाले क्वालकॉम और मीडियाटेक के प्रोसेसर इस्तेमाल करते हैं, वैसे ही क्या एप्पल का प्रोसेसर लेके एंड्रॉइड के ऊपर चला सकते हैं क्या? चला सकते हैं, लेकिन वो काम नहीं करेगा वहाँ पे। ना ही एंड्रॉयड में चलने वाले जो क्वालकॉम और मीडियाटेक के प्रोसेसर है वो iOS के ऊपर काम करेंगे। उसकी वजह ये है कि ऑप्टिमाइजेशन जो है iOS का वो एप्पल के जो ए सीरीज़ के प्रोसेसर है उनके साथ किया हुआ है, और एंड्रॉयड का जो ऑप्टिमाइजेशन है वो क्वालकॉम के और मीडियाटेक के प्रोसेसर के साथ किया हुआ है। जब आप एप्पल के ए सीरीज़ के प्रोसेसर वहाँ लेके जाके यूज़ करेंगे तो वहाँ पे वो जो है ठीक से काम नहीं करेंगे। इनफैक्ट अगर आप एंड्रॉयड ओएस को आईफोन के अंदर इंस्टॉल करते हो, कर सकते हो आप, लेकिन अगर करते हो तो उस टाइम पे एंड्रॉयड भी ठीक से काम नहीं करेगा, क्योंकि एंड्रॉयड की जो रैम रिक्वायरमेंट है वो भी बहुत ज़्यादा होती है। अगला क्वेश्चन है सर्वेश का, ये बोलते हैं इनके पास मैकबुक प्रो 16 इंचेस वाला है और ये फाइनल कट प्रो का इस्तेमाल करते हैं अपने लैब पे रख के। ये अगर इसको यूज़ करे तो इतना ज़्यादा गर्म हो जाता है कि इनके पैर जो है जल भुन जाएंगे। तो ये क्या डिफेक्ट है, कैसे इसको यूज़ कर सकते हैं, कैसे ठीक कर सकते हैं? फाइनल कट प्रो जब आप इस्तेमाल करते हो किसी भी मैकबुक के ऊपर, चाहे वो प्रो 13 इंचेस वाला हो या एयर हो या फिर आपका 16 इंचेस वाला हो, उसके अंदर बैकग्राउंड रेंडरिंग को आपको ऑफ करना है। बैकग्राउंड रेंडरिंग में क्या होता है, जैसे आप वीडियो एडिट करते रहते हो, बैकग्राउंड में जो आपका सीपीयू है, जीपीयू है, वो बहुत ज़्यादा काम करता है उसको रेंडर करके रखने के लिए, ताकि जो फाइनल एक्सपोर्ट हो वो फास्ट हो जाए। तो उसको आप ऑफ कर दो तो आपका जो हीटिंग इशू है आपके गोद में रखने पे या टेबल पे रखने पे वो कंप्लीटली सॉल्व हो जाएगा। फाइनल कट प्रो ओपन करेंगे तो ऊपर प्रेफरेंसेस में जाइए, वहाँ पे प्लेबैक के अंदर बैकग्राउंड रेंडरिंग वाला जो ऑप्शन है उसको अनचेक कर दो। अगला क्वेश्चन है आशीष मस्के का, ये बोलते हैं कि मैकबुक प्रो 2019 में क्या ऑफिशियली विंडोज इंस्टॉल कर सकता हूँ, परफॉर्मेंस में क्या फर्क पड़ेगा, परचेस करना पड़ेगा क्या? देखिए, विदाउट परचेज भी आप यूज़ कर सकते हो, परचेस करके भी यूज़ कर सकते हो। सिर्फ 99 डॉलर्स है, यानी कि सात आठ हज़ार रुपये के आसपास ऑफिशियल विंडोज़ आपको मिलता है। तो मुझे ऐसा नहीं लगता कि आपको पायरेटेड विंडोज़ का इस्तेमाल करना चाहिए, उसमें आपके सिस्टम को भी रिस्क है। रही बात परफॉर्मेंस की, तो आपको परफॉर्मेंस में कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए, क्योंकि आप वहाँ पे जो आपका एसएसडी है, हार्ड डिस्क है, उसके ऊपर पार्टीशन कर रहे हो और अलग अलग ओएस वहाँ पे इंस्टॉल कर रहे हो। और जब बूट करते हो तो डुअल ओएस के अंदर आप बूट नहीं करते हो, किसी एक ओएस के अंदर ही आप बूट करते हो, तो परफॉर्मेंस में आपको डिफरेंस नहीं लगेगा, यानी कि परफॉर्मेंस आपकी कम नहीं होगी। अगला क्वेश्चन है राघव अरोरा का, ये बोलते हैं इनका बैटरी साइकिल काउंट जो है 700 प्लस साइकिल्स का हो चुका है, लेकिन बैटरी कैपेसिटी 87% है। जब इनका 500 साइकिल काउंट था तभी भी 87% थी, तो ऐसा क्यों हो रहा है? ये कोई स्कैम है क्या एप्पल की तरफ से, ताकि उनको बैटरी रिप्लेस करके नहीं देना पड़े? देखिए, बैटरी हेल्थ जो होती है वो बैटरी की चार्ज होल्डिंग कैपेसिटी होती है। और बैटरी का जो साइकिल काउंट होता है वो चार्जिंग और डिस्चार्जिंग का जो कॉम्बिनेशन है उसको बोला जाता है एक साइकिल। तो मल्टीपल जब आप चार्जिंग डिस्चार्जिंग करते रहेंगे तब जाके जो साइकिल काउंट तैयार होता है वो आपका चार्जिंग साइकिल काउंट है। और बैटरी हेल्थ है आपकी बैटरी की चार्ज होल्डिंग कैपेसिटी, यानी कि वो कितना चार्ज पकड़ के रख सकती है। और दोनों जो है वो इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, यानी कि आपका जैसे साइकिल काउंट बढ़ता है तो बैटरी हेल्थ ड्रॉप होनी चाहिए, लेकिन ज़रूरी नहीं कि बैटरी हेल्थ उसी रेट से ड्रॉप हो जितनी रेट से आपका बैटरी साइकिल काउंट बढ़ता है, क्योंकि बैटरी हेल्थ के ऊपर बहुत सारी चीज़ें भी इफेक्ट करती है। बहुत लोग ऐसे भी है जिनका शायद 100 या 200 साइकिल्स ही होंगे बैटरी के, लेकिन उनकी बैटरी हेल्थ जो है 90% से भी नीचे आ जाती है। तो बैटरी का हेल्थ ड्रॉप करने का जो सबसे बड़ा रीज़न है वो है हीट। हो सकता है आपका फ़ोन उतना हीट ना हुआ हो, इसलिए आपके फ़ोन की बैटरी हेल्थ आज भी 87% पे मेंटेन्ड है। अगला क्वेश्चन है अनवर बादशाह का, ये बोलते हैं क्यों आर्म बेस्ड मैकबुक जो है वो बूट कैम्प सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, अगर उसमें मैकबुक लेने के बाद कोई सॉफ्टवेयर ना चले तो हम बूट कैम्प कैसे यूज़ कर पाएंगे। देखिए अभी फिलहाल एज पर जो इन्फॉर्मेशन हमको अभी मिली है कि बूट कैम्प अभी आर्म बेस्ड मैकबुक के ऊपर सपोर्टेड नहीं है, इसलिए एप्पल ने अभी सारे एप्लीकेशन डेवलपर्स जैसे विंडोज़ के भी, माइक्रोसॉफ्ट के भी जो एप्लीकेशन डेवलपर्स है उनको बोला है कि वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट ये सारी चीज़ें जो है आर्म बेस्ड मैकबुक के लिए डेवलप करके रखे। तो ये एक नेगेटिव पॉइंट हो सकता है जो लोगों को विंडोज़ चलाना है अभी आर्म बेस्ड मैकबुक के ऊपर, लेकिन अगर आप इंटेल वाला मैकबुक लेते हो तो दोनों चीज़ आप चला सकते हो। हो सकता है कि लेटर जब लॉन्च हो जाए उसके बाद बूट कैम्प जो है उन मैकबुक के लिए भी इंट्रोड्यूस कर दिया जाए। अगला क्वेश्चन है दोस्तों सबीर नियाज का, ये बोलते हैं बहुत लोगों के बजट में आईफोन नहीं होते तो एंड्रॉइड कैसे सेफली यूज़ कर सकते हैं, QnA में ज़रूर बताइए। देखिए अगर आप एंड्रॉयड यूज़ कर रहे हो तो जितना हो सके उतना कोशिश करो कि स्टॉक एंड्रॉयड का इस्तेमाल करो। ये कस्टम यूआई सब अच्छा लगता है देखने में, यहाँ पे जो होम स्क्रीन ऐसी घूम रही है वैसी घूम रही है, एप्लीकेशन आपने कार्टून वाले बना के रख दिए, लेकिन आपकी प्राइवेसी की जो धज्जियाँ उड़ाते हैं वो लोग, आप लोगों को पता ही है कि शाओमी वाले और रियलमी वाले और पोको वालों पे कितने इल्ज़ाम आजकल लग रहे हैं। तो बेस्ट तो यही है कि आप स्टॉक एंड्रॉयड वाले जो एंड्रॉयड फ़ोन्स है जैसे नोकिया है या गूगल का पिक्सल फ़ोन्स है वो आप इस्तेमाल कीजिए, ज़्यादा बेहतर होगा। और बेकार के एप्लीकेशंस का इस्तेमाल मत कीजिए, जितना हो सके उतने कम थर्ड पार्टी एप्लीकेशन इस्तेमाल कीजिए, जो आपकी ज़रूरत है वही, जैसे Amazon वगैरह की ज़रूरत है तो ऑब्वियसली आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा, लेकिन जो बेकार बेकार के एप्लीकेशन है उसको इंस्टॉल मत कीजिए। और ऐसे एप्लीकेशन का बिल्कुल भी इस्तेमाल मत कीजिए जो पेड एप्लीकेशन है लेकिन उसका modded version, pirated version download करके इंस्टॉल करते हैं, क्योंकि सबसे बड़ा प्राइवेसी का खतरा वही एप्लीकेशंस होते हैं। अगला क्वेश्चन है चिराग शर्मा का, बोलते हैं मैकबुक प्रो 13 इंच के अंदर डेडिकेटेड ग्राफिक्स कार्ड जीपीयू ना होने की वजह से क्या आर्किटेक्चर वर्ड जैसे थ्री डी मॉडलिंग वगैरह में इफेक्ट पड़ सकता है क्या? क्या इसके लिए 16 इंच बेस मॉडल परफेक्ट होगा? हाँ, मुझे ऐसा लगता है कि 16 इंच मॉडल के लिए आपको जाना चाहिए। अगर ज़्यादा ग्राफिक्स इंटेंसिव टास्क आपको करना है आपके मैकबुक पे, वीडियो एडिटिंग भी अगर आपको करना है बहुत ज़्यादा हैवी वाली 4K वगैरह और मल्टी कैम फुटेज, तो आपको Macbook pro 16 इंच के लिए जाना चाहिए, उसमें डेडिकेटेड जीपीयू दिया हुआ है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों किड्स एंटरटेनमेंट का। बोलते हैं मैं आपकी बात से सहमत हूँ, लेकिन इंडिया में हर कोई जो है आईफोन अफोर्ड नहीं कर सकता, Android is available at a very cheap price, तो इसके लिए कोई सेंस नहीं बनता कंपेयर करने का। देखिए ऐसा नहीं कि एंड्रॉयड चीप प्राइस पे अवेलेबल है तो एंड्रॉयड में एक्सपेंसिव लाख डेढ़ लाख वाले फ़ोन्स भी आते हैं, तो हम उनको जो है आईफोन्स के क्यों ना कंपेयर करें अगर आईफोन और वो सिमिलर प्राइस रेंज में अवेलेबल है। अगर वन प्लस का भी प्राइस रेंज देखते हो तो उसमें आईफोन टेन आर और iPhone 11 वगैरह आता है सिमिलरली प्राइस, तो क्यों नहीं उनको कंपेयर हम कर सकते हैं। रही बात आईफोन जो बैशिंग करते हैं, आईओएस की बैशिंग करते हैं, वो एंड्रॉयड वाले यूट्यूबर्स करते हैं, हमारा काम तो सिर्फ उनको जवाब देने का है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों सौरभ दत्ता का, और यहाँ पे एक मेंटालिटी के बारे में बताना चाह रहे हैं कि एड ब्लॉकर वगैरह तो ये यूज़ नहीं करते, लेकिन बहुत लोग इन्होंने समझाया और लोग समझते नहीं है। नाइन्टी थाउजेंड के एक लाख के जो गैलेक्सी एस ट्वेंटी अल्ट्रा वगैरह यूज़ करते हैं उस पर भी एड ब्लॉकर और ऐसे फ्री वाले एप्लीकेशंस वगैरह जो है पायरेटेड एप्लीकेशंस वो डाउनलोड करके इस्तेमाल करते हैं। वाई टी प्रीमियम के लिए, यूट्यूब प्रीमियम के लिए सोलह सौ रुपये साल का नहीं दे सकते, जबकि एक लाख का फ़ोन इस्तेमाल कर रहे हैं। और मैं आपको हमेशा सपोर्ट करूंगा इसके अंदर। Thank you so much आपकी सपोर्ट के लिए। आप जो बोल रहे हो आपके फ्रेंड्स की बात, एक्चुअली ये जनरल मेंटालिटी है और एंड्रॉयड फ़ोन के यूजर्स के अंदर, देखिए मैं जनरलाइज नहीं करना चाहता लेकिन जनरलाइज मुझे करना पड़ रहा है यहाँ पे, क्योंकि जनरली ये चीज़ एंड्रॉयड फ़ोन यूजर्स के अंदर ही देखी जाती है कि वहाँ पे जो एप्लीकेशन परचेज है उसको एकदम बेतुका माना जाता है और डायरेक्टली जो मॉडेड एप्लीकेशंस है और जो पायरेटेड वर्जन है उसको डाउनलोड करना पड़ रहा है। देखिए I am really sorry अगर किसी को इससे बुरा लगे, आप में से कोई भी ऑफेंड हो रहे हो, आप लोग हो सकता है कि एंड्रॉइड यूजर हो और खरीद के यूज़ करते होंगे तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन ऐसे बहुत लोग हैं। इनफैक्ट अभी मेरी एक यूट्यूबर से बात हो रही थी कल परसों, उसके ऑलमोस्ट एक मिलियन सब्सक्राइबर्स है, सोचिए लाखों रुपए कमाता होगा महीने का, और वो मुझे पूछ रहा है, उसको आईफोन की नॉलेज नहीं, वो मुझे पूछ रहा है कि मैं आईफोन लेना चाह रहा हूँ और उसमें वीडियो एडिट करना चाह रहा हूँ, आईपैड में वीडियो एडिट करना चाह रहा हूँ, क्या उसके अंदर काइन मास्टर का मैं मॉडेड वर्जन चला सकता हूँ या फिर मुझे काइन मास्टर खरीदना पड़ेगा। तो ये एक मेंटालिटी जो है ये सबसे खतरनाक है, जिसको बदलने की सख्त ज़रूरत है। अगला क्वेश्चन है हमाद वोरा का, ये भी मैकबुक से रिलेटेड क्वेश्चन है। काफ़ी मैकबुक से रिलेटेड क्वेश्चन है तो बहुत अच्छी बात है, और जो लोगों को मैकबुक के बारे में नॉलेज नहीं है या सुनना नहीं भी चाह रहे वो लोग अगर सुनेंगे तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि ये चीज़ के बारे में भी नॉलेज होनी चाहिए जो इंडिया के अंदर हमारे लोगों के अंदर काफ़ी कम है, अवेयरनेस काफ़ी कम है। तो ये बोल रहे कि एप्पल ने अभी डब्ल्यू डब्ल्यू डी सी में अनाउंस किया आर्म बेस्ड मैकबुक का, तो क्या वो आने के बाद इस पर ध्यान नहीं दिया जाएगा? क्या इंटेल बेस्ड मैकबुक जो है वो वैसे ही रह जाएंगे, उसका सपोर्ट वगैरह बंद हो जाएगा? ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। एप्पल ने साफ तौर पर डब्ल्यू डब्ल्यू डी सी में बोल दिया है कि आर्म बेस्ड मैकबुक्स हम लोग लेके आ रहे हैं, लेकिन इंटेल बेस्ड जो हमारी मशीन्स है उसको लॉन्ग टर्म सपोर्ट मिलने वाला है, क्योंकि इतना बड़ा मार्केट ये इंटेल बेस्ड मशीन ने कैप्चर करके रखा है। आर्म बेस्ड तो भी आएगा, एक आध मॉडल में आएगा, और धीरे धीरे फिर वो जो है दो साल के ऊपर कंप्लीट ट्रांजिशन होगा, जब तक इंटेल वाले मॉडल्स भी एप्पल और लॉन्च कर सकता है। तो कोई भी डरने वाली बात नहीं, अगर आपको आज भी ये चीज़ लेनी है, बूट कैंप वगैरह चलाना है तो बहुत अच्छी चीज़ है, आज आप आज भी जाकर इसको ले सकते हो। अगला क्वेश्चन है दोस्तों टेक्निकल प्लानेट का, बोलते हैं दुबई से लिए हुए आईफोन पे पीछे सी ई डस्टबिन वगैरह देखने को मिलता है, तो वहाँ पे ये चीज़ क्यों होती है, उससे लुक खराब हो जाता है, आईफोन का इस तरह का क्लीन लुक नहीं देखने मिलता। वो दुबई वाले आईफोन्स नहीं है एक्चुअली, दुबई के लिए जो बनते हैं आईफोन्स उस पर वो चीज़ नहीं होती है, एफ सी सी लेबल्स बोलते हैं उसको, ये यूरोप के लिए होता है, और यूरोप के अंदर ये पॉलिसी है कि आपको ये सारी चीज़ें जो है अपने प्रोडक्ट पे डिक्लेयर करनी होती है। तो आपने जो आईफोन दुबई से लिया होगा या वहाँ पे देखा होगा वो यूरोप से वहाँ पे आया होगा बिकने के लिए। अगला क्वेश्चन है नवीन का, बोलते हैं चाइना ने हांगकांग में नया सिक्योरिटी लॉ लगाया है जिसके अंदर बेसिकली ये बोला है कि वर्ल्ड में कहीं भी कोई भी चाइना के खिलाफ बोले और अगर वो हांगकांग आता है, हांगकांग का रेसिडेंट नहीं है तो भी उस पर कार्रवाई हो सकती है। इसके बारे में आपका क्या बोलना है? देखिए हर कंट्री जो है इस टाइप के अजीब अजीब से और घटिया लॉज जो है वो निकालती रहती है और चाइना तो है इस मामले में सबसे माहिर। तो चाइना ये जुल्म करने वाले और लॉज जो है ख़राब ख़राब लॉज निकालने में नंबर वन कंट्री है, तो इसके बारे में हम लोग क्या ही बोल सकते हैं। हांगकांग वालों पे ऑलरेडी चाइना बहुत ज़्यादा जुल्म कर रहा है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों गोपेश का, ये बोलते हैं आपके चैनल पे कोई बैनर या फिर लोगो, म्यूजिक, इंट्रोडक्शन जो है, इंट्रो वाली क्लिप, वो सब क्यों नहीं लगाते हो, बैकग्राउंड म्यूजिक क्यों नहीं लगाते हो? बैकग्राउंड म्यूजिक या कोई भी टाइप का म्यूजिक मैं अपने वीडियोस में यूज़ करना पसंद नहीं करता हूँ। मुझे जो है खुद किसी का अगर वीडियो देखूँ तो वहाँ पे एकदम प्योर जो उसकी वॉइस है वही सुनना अच्छी लगती है। बैकग्राउंड में जो म्यूजिक है मुझे बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस लगता है उसका, और मैं नहीं चाहूँगा कि जो चीज़ मुझे नहीं पसंद है वो चीज़ मैं आपको सर्व करूँ। हो सकता है हर किसी को वो चीज़ से अग्री नहीं करता हो, लेकिन सबकी अपनी मर्जी है और मेरी ये मर्जी है कि मैं बैकग्राउंड म्यूजिक का इस्तेमाल या किसी भी तरीके की म्यूजिक का इस्तेमाल नहीं करूँ। और इंट्रोडक्शन जो आप बोल रहे हो, इंट्रो जो फुटेज होती है उसके बारे में कभी सोचा नहीं मैंने, हो सकता है कभी आगे जाके फ्यूचर में बनाऊँ, लेकिन अभी मुझे ऐसा लगता है टू द पॉइंट अगर वीडियो बनाऊँ तो ज़्यादा बेटर होगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों सार्थक राज का, बोलते हैं स्टूडेंट हूँ, कुछ वीडियो एडिटिंग करना चाहता हूँ यूट्यूब के लिए, फिल्मोरा यूज़ करता हूँ विंडोज़ में, तो सोच रहा हूँ मैकबुक लूँ या फिर मैकबुक एयर और आईपैड प्रो का कॉम्बिनेशन लूँ, कौन सा यूज़ करना चाहिए, लुमा फ्यूजन या फिर मैकबुक प्रो 2020 कौन सा लेना चाहिए, फाइनल कट प्रो वगैरह के बारे में बताइए। मुझे ऐसा लगता है अगर आप यूट्यूब स्टार्ट कर रहे हो तो आप आईपैड से जो है शुरुआत कर लो वीडियो एडिटिंग की, क्योंकि आईपैड में लुमा फ्यूजन जो एप्लीकेशन है वो साल भर के लिए नहीं ज़िंदगी भर के लिए आपको दो हज़ार रुपये में मिल जाएगा। और मैकबुक प्रो आप लेंगे तो अच्छी बात है, वो एक कंप्यूटर है, उस पर भी आप बहुत अच्छी एडिटिंग कर सकते हो, लेकिन फाइनल कट प्रो जो है उसकी कीमत है पच्चीस हज़ार रुपये। तो मुझे ऐसा लगता है कि आप आईपैड से शुरुआत करो, दो हज़ार वाला सॉफ्टवेयर लो, अच्छे से सीखो, पैसा कमाओ यूट्यूब से, और फिर उसके बाद आपको फाइनल कट वगैरह जो यूज़ करना है आप कर सकते हैं, क्योंकि दोनों सॉफ्टवेयर इक्वली गुड है। आप लुमा फ्यूजन के अंदर भी प्रोफेशनल लेवल की वीडियो एडिटिंग कर पाएंगे। हमारे QnA का आखिरी क्वेश्चन है हैरी आहूजा का, ये बोलते हैं इनके पास आईफोन 10 है, येलो कलर का जो डिस्प्ले है ट्रू टोन का वो मुझे पसंद नहीं है, ट्रू टोन के प्रोज एंड कॉन्स बताइए, और ट्रू टोन से बैटरी लाइफ पे कुछ इफेक्ट पड़ता है या नहीं पड़ता है। देखिए अगर ट्रू टोन से कुछ इफेक्ट पड़ता भी होगा बैटरी लाइफ पे तो वो नेग्लिजिबल होगा, मुझे लगता है कोई जो है उसका सिग्निफिकेंट इफेक्ट आपको कभी भी नोटिस कर पाएंगे। रही बात ट्रू टोन क्या है, तो ट्रू टोन ये है कि एम्बिएंट लाइटिंग, यानी कि अब ये जो रूम में मैं बैठा हूँ या मैं बाहर जाता हूँ तो जो लाइटिंग है यहाँ पे, सपोज यहाँ पे व्हाइट लाइट है, कूल लाइट है, बाहर जाऊँगा तो वार्म लाइट है, रात में जो है अंधेरा है, उसके मुताबिक आपका जो डिस्प्ले का कलर टेम्परेचर है, लाइट का एक कलर टेम्परेचर होता है ना, fifty six hundred kelvin, six thousand kelvin, four thousand kelvin, उसको जो है वो एडजस्ट करता है, उसको पीला बनाता है, वाइट बनाता है, ब्लूइश बनाता है। तो आसपास की जो आपकी लाइट है एनवायरनमेंट की, उसके मुताबिक वो चीज़ को वो ऑल्टर करते रहता है रियल टाइम में, ताकि आपकी आंखों के ऊपर ख़राब जो असर है वो ना पड़े, आपको हेडेक ना हो, आपके आंखों पे जो है स्ट्रेस ना पड़े। तो ये बेसिक सी चीज़ है, जैसे सैमसंग में आपको देखने मिलती है ब्लू लाइट फिल्टर, जहाँ पे डिस्प्ले येलो हो जाता है, लेकिन यहाँ पे ये चीज़ जो है रियल टाइम में काम करती है और काफ़ी अच्छे से काम करती है। मैकबुक पे भी है, आईपैड पे भी है, आईफोन पे भी है, सब जगह है। और अगर आप इसको यूज़ करेंगे तो अच्छी बात है, नहीं करेंगे तो आपकी मर्जी है। दोस्तों ये था आज का हमारा Sunday QnA. उम्मीद करता हूँ आपको आज का वीडियो पसंद आएगा। आपके जो भी दिल में सवाल है नीचे कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए। Thank you so much for watching this video. Good bye.